अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं malai chicken Russian cheese cutlets. बहुत ही झटपट घर पर आसानी से बन जाती है। ये आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया सी चीज़ी और डिलीशियस लग रही है माशाल्लाह, और क्रीमी भी लग रही है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कबाब्स बनाते हैं, russian cutlets बनाते हैं आज के। चलिए ये कटलेट बनाने के लिए 250 ग्राम चिकन बोनलेस को चर्बी निकाल लीजिए, दो तीन पानी से धो के नितार कर एक पतीली में डाल दीजिए, आधा कप पानी डाल दीजिए, चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए, नमक थोड़ा डाल दीजिए, एक या दो टेबलस्पून जितना अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर इसे मिक्स कर लीजिए और एक उबाल खिला लीजिए। एक उबाल आ जाए तो स्लो आंच करके इसे ढक कर, या मैंने तो खुला ही रखा है, इसे पकने दीजिए। तब तक पकाएं जब तक चिकन नहीं गल जाती। जब चिकन गल जाए तो फास्ट आंच करके आप चाहे तो टोटली पानी सुखा सकते हैं या फिर मेरी तरह थोड़ी सी ग्रेवी टाइप रहने दीजिए, हल्की लगी लगी सी, और इसका चूल्हा कर दीजिए बंद और इसे ठंडा होने साइड पर रख दीजिए। अब एक पैन के अंदर हम प्रिपेयर कर लेते हैं व्हाइट सॉस। इसमें मैंने डाल दिया तीन चार टेबलस्पून जितना मक्खन। इसे थोड़ा पिघल जाने दीजिए, पिघल जाए तो डेढ़ टेबलस्पून जितना मैदा डाल दीजिए और मीडियम आंच कर दीजिए और बार बार चलाते हुए इसे भून लीजिए। तब तक भूनिए जब तक हल्के हल्की खुशबू आनी ना शुरू हो जाए और आप देखेंगे कि कलर भी चेंज होने लगा है और अच्छे से बबल टाइप आने लगे और अच्छे से पक रहा है। बस वहां तक ही हमें पकाना है। जब आप देखें कि कलर चेंज हो गया है, ये देखिए ऐसे खुशबू भी आने लगे और आप देख सकते हैं कि बबल्स टाइप भी आ रहे हैं, तो यहाँ पर एक कप जितना दूध डाल दीजिए और मीडियम पर ही रहने दीजिए चूल्हे को और बार बार कंटिन्यूस चलाते हुए इसे पका लीजिए। चुटकी भर नमक डाल दीजिए, वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर डाल दीजिए और इसे तब तक पकाएं बार बार चलाते हुए जब तक ये थिक नहीं हो जाता और ये जो हमारा वाइट थिक सॉस है ये पैन नहीं छोड़ देता, तब तक आप इसे पकने दीजिए, लेकिन बार बार चलाते रहिएगा सो that lumps ना हो जाए ना, लम्प्स फॉर्म नहीं होने चाहिए। ये आप देख सकते हैं अच्छा थिक हो गया और पैन छोड़ने लगा है, तो इसका चूल्हा मैं कर देती हूँ बंद और इसे ठंडा होने के लिए साइड पर रहने दीजिए। ये चिकन ठंडी हो चुकी है तो मैं इसे श्रेड कर लेती हूँ और इसे भी साइड पर रख देती हूँ। अब एक बड़े से थाली के अंदर मैंने तीन मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, आप चार भी डाल सकते हैं, मैंने तीन डाले हैं, आप ग्रेट भी कर सकते हैं, मैंने हाथों की मदद से इसे मैश कर लिया है। अब इसमें जो श्रेड करके चिकन रखी है वो सारी डाल दीजिए और ये जो पतीली है उसके अंदर जो भी मसाला लगा हुआ हो आलू डालकर इसे चलाकर इसमें डाल दीजिएगा। अब मैं यहाँ डाल रही हूँ वन फोर्थ कप जितना बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च और वन फोर्थ कप जितना ग्रेट मोटा मोटा ग्रेट किया हुआ गाजर। अब ये दोनों चीज़ आप आपके स्वाद अनुसार ले सकते हैं। यूजुअली मैं जब भी खाई हूँ तो मैंने भटियारे में खाया है तो थोड़ा कम ही रहते हैं, यहाँ वहाँ बस लगी हुई आपको शिमला मिर्च और गाजर दिखते हैं।
अब डाल दीजिए नमक, मैं आधा छोटा चाय का चम्मच डाल रही हूँ और एक छोटा चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर डाल दीजिए। यहाँ पर मैंने दो तीन हरी मिर्चियों को कूट कर रखा है, आप पीस कर भी डाल सकते हैं। हरी मिर्ची अपने स्वाद अनुसार डालिएगा, मैं कम स्पाइस खा रही हूँ इसके लिए तीन डाली है। अब ये जो हमने मलाई बनाकर साइड पर रखी है या थिक व्हाइट सॉस कहिए, वो ठंडा हो चुका है, वो डाल दीजिए और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोल के सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लीजिए। जब अच्छा मिक्स हो जाए तो अब यहाँ से आप कंटिन्यू कर सकते हैं, इसकी कबाबें कहिए या कटलेट बनाना शुरू कर सकते हैं तो यहीं से शुरू कर दीजिए, और नहीं शुरू कर सकते हैं तो इसे आधे एक घंटे के लिए फ्रिज में रख दीजिए। चलिए आधे घंटे के बाद फ्रिज में से निकाल लीजिए। थोड़ा सा तेल से हाथों को ग्रीस कीजिए, एक मीडियम पोर्शन लीजिए, वो आपने जितनी बड़ी बनानी हो उतनी लीजिएगा पोर्शन, और इसे हाथों की मदद से चपटा करते जाएं। और ये जो चीज़ है, आप चाहें तो मोज़रेला लें, आप चाहें तो चेडर लें, आप चाहें तो दोनों मिक्स ले सकते हैं। एक्चुअली ये वाली चीज़ जो है दोनों मिक्स चीज़ है, इसे बीच में डालिए, जितनी आपने डालनी है उतनी डालिए। इसे इस तरीके से कवर कीजिए, बंद कीजिए और इसे इस तरीके से लंबा मतलब ओवल शेप का चपटी से कटलेट्स बना लीजिए। ये देखिए ऐसे, और इसे साइड पर रख दीजिए। इसी तरीके से सारे कटलेट्स बना लीजिए। चलिए मैंने सारी बना ली है, तकरीबन एक डज़न बनी है। ये मैंने मीडियम साइज़ की बनाई है, अगर आप बड़ी बनाएंगे तो कम बनेगी, अगर आप छोटी बनाएंगे तो ज़्यादा बनेगी। अब आप चाहें तो इसे आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख दीजिएगा। मैंने आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था। उसके बाद एक बड़े से बाउल के अंदर दो अंडे फोड़कर डाल दीजिए, एक दो टेबलस्पून जितना दूध, चुटकी भर नमक डालकर बहुत अच्छे से फेंट लीजिए और इसे साइड पर रख दीजिए। ये है सेवियां, इसे हाथों की मदद से अच्छा बारीक कर दीजिए और एक अभी कटलेट लीजिए, हमारा russian cutlet, उलट पलट करते हुए अंडे में बहुत अच्छे से वेल कोट कर दीजिए। और अब ये सेवियों को बहुत अच्छे से चारों ओर से कोट कीजिए, वेल कोट कीजिएगा, चारों ओर पे लगना चाहिए ये हमारे सेवियां। और ये जब हो जाए तो इसे साइड पर रख दीजिए। इसी तरीके से सारे बनाकर साइड पर रख दीजिए। अब आप चाहें तो इसे फ्रीज करके स्टोर करके डेफिनेटली खा सकते हैं। अब मैं यूजुअली क्या रिकमेंड करूँगी, तीन चार दिन तक ही रखिएगा, उससे ज़्यादा मैं तो नहीं खाती हूँ रशियन कटलेट को ज़्यादा रख के। तो उसके लिए आप क्या कीजिए, एयरटाइट कंटेनर के अंदर इन्हें डाल दीजिए या फिर जिपलॉक बैग में डालकर इसे फ्रीज़र में डाल दीजिए। जब भी मन करे निकालें और फ्राई कर लें। चलिए मैंने सारे बना लिए हैं। अब आप इसे आधे एक घंटे के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रहने दीजिए, क्योंकि ये थोड़े गीले-गीले रहेंगे तो अभी डायरेक्टली फ्राई तो कर ही नहीं पाएंगे। जब आधा एक घंटा हो जाए तो फ्राई पैन के अंदर तेल डाल दीजिए, चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए। अच्छा गर्म हो जाए तो मीडियम आंच करके बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर हमारी ये जो कटलेट्स है रशियन वाले चीज़ वाले, ये डाल दीजिए। जितने समा पाए उतने डालिएगा, ओवर क्राउडेड मत कर लीजिए। आधे एक मिनट के बाद पलट दीजिए और उलट पलट करते हुए तब तक फ्राई करें जब तक लाइट गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते। जब तक दोनों ओर से लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे, वैसे तो अंदर से पके हुए हैं ही।
चलिए ये लाइट गोल्डन ब्राउन हो गए हैं, इन्हें मैं निकाल कर नितार कर टिश्यू पेपर के ऊपर साइड पर रख देती हूँ। इसी तरीके से बैचेस में फ्राई कर लीजिए। अच्छा, मैं अभी सेकंड बैच के अंदर दो ही फ्राई कर रही हूँ क्योंकि मैं बाकी के कल फ्राई करने वाली हूँ। तो अगर आप भी मेरी तरह नेक्स्ट डे फ्राई करना है तो आप क्या कीजिए, जो बचे हुए हैं उन्हें एयरटाइट कंटेनर के अंदर डालिए और फ्रिज में रख दें। फ्रीजर में मत रखिएगा अगर आप एक दिन के लिए ही रखना चाहते हैं तो। अब जैसे मैंने नेक्स्ट डे फ्राई किया है तो उसके लिए मैंने एक दिन नीचे फ्रिज में रख दिया। एकदम एक दूसरे में फसम फस करके डब्बे में भर के मत रखिएगा, खुला खुला रखिएगा, सो that ये हमारे जो शेप है ऐसे बड़े बड़े से लगे। चलिए ये सारे बन चुके हैं, अब मैं इन्हें प्लेट में निकाल लेती हूँ। और थोड़ी सी मेरी आदत है kothmir यानी कि हरा धनिया डालकर सर्व करने की, और इसे आप चाहें तो हरी चटनी और लाल चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। वैसे इन दोनों की रेसिपी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। चलिए आपको मैं एक तोड़कर भी दिखा देती हूँ। सबसे पहले तो ये देखिए क्या बढ़िया से बाहर से क्रिस्पी बने और अंदर से मलाईदार और चीज़ी बने, जैसे मैंने कहा है। तो मैं एक तोड़ लेती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्म, कितने मलाईदार हैं और ऊपर से चीज़ी कितने आप देख सकते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, और बहुत ही डिलीशियस है। अच्छा, इस रेसिपी में नमक चाहे मिर्च हो कुटी हुई और ये जो सब्जियां हैं ये सारे अपने स्वाद अनुसार डालिएगा। इसी तरीके से मैंने बहुत सारी रमज़ान रिलेटेड रेसिपीज़ मेरे चैनल पर अपलोड की है। सारे लिंक्स यानी कि प्लेलिस्ट ही डिस्क्रिप्शन के अंदर है लिंक उसका, आप चेक कर लीजिएगा।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर ये रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए इस वाले वीडियो को, उससे ज़्यादा अच्छी लगे अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।